নমস্কার, কেমন আছেন সবাই? আজকের ব্লগে সবাইকে স্বাগত জানাই। कल दीपावली गया, आशा करती हूँ सब लोग स्वस्थ हो और खुश हो। माँ लक्ष्मी की कृपा सब पे बरसे। आज को वीडियो थोड़ा लॉन्ग है, लेकिन सबसे अनुरोध है आप लास्ट मिनट तक देखते रहना, लास्ट सेकंड को भी देखना, क्योंकि लास्ट सेकंड तक इसमें काम है। मैं आधा लीटर दूध ली और इसको गाढ़ा कर लिया एकदम, जैसे खोआ बनाते। अभी 100 ग्राम Mava ली, उसको क्रम्बल कर ली, अभी इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से दूध के साथ Mava को मिक्स करना है। और नीचे कढ़ाई की थोड़ा ये पकड़ लेता है, क्योंकि दूध भी गाढ़ा हो चुका है, तो हमेशा नीचे थोड़ा कढ़ाई को घिस घिस के हम लोग साफ़ करेंगे। अभी आधा कप में शुगर ले ली और इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। तब तक मिलाएंगे जब तक ये शुगर एकदम मेल्ट ना हो जाए। जैसे ये मेल्ट हो गया तो फिर दूसरा जो है मैं काजू जैसे थोड़ा सा दरदरा रख के पाउडर कर ली, उसको भी मैं डाल रही हूँ। और इसमें अच्छे से फ्लेवर भी आएगा और थोड़ा मुंह में दाना दाना काजू आना चाहिए, आने से अच्छा लगता है, इसीलिए मैं थोड़ा दरदरा टाइप का काजू को पीस ली थी। और मैं अभी सूखा हुआ नारियल चार पाँच चम्मच इसमें ऐड कर रही हूँ, उसको भी मैं मिक्सी में एकदम पाउडर बना ली थी। और अभी ये सारे मिश्रण को एक साथ मैं अच्छे से तब तक मिलाएंगे जब तक ये पूरा इंग्रेडिएंट एकदम गाढ़ा ना हो जाए। एक टाइप का खोआ खीर जैसे बनेगा, लेकिन आप चाहो तो खोआ बोल सकते हो, लेकिन ये खोआ नहीं है, इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स पड़ता है। आप चाहो तो इसमें आमंड, चिरौंजी और काजू भी डाल सकते हो। अभी मैं आधा कप मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा करके अभी ऐड करूँगी क्योंकि एक साथ नहीं डालना है। और जैसे थोड़ा इसमें मिक्स हो जाएगा उसके बाद फिर थोड़ा डालेंगे, ऐसे करके तीन चार बार में मिक्स करते जाएंगे। देख लीजिए अभी कितना गाढ़ा हो चुका है, क्योंकि ये सारे सूखा सूखा पाउडर मैंने इसमें डाला, फिर मिल्क पाउडर डाला, तो अभी से एकदम कढ़ाई को पकड़ रहा है। और ये हमेशा ध्यान रखना है, नीचे से जलने का डर रहता है, तो जब आप कंची चलाओगे नीचे की तरफ थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना कढ़ाई की। और देख लीजिए मेरा ये जो है पूर रेडी है। अभी आज जो मिठाई बन रहा है, उसके लिए हम मैदा लगा लेते। जो काला जीरा है, वो मैंने थोड़ा सा लिया, ज़्यादा नहीं। और फिर घी को मैंने मेल्ट कर ली, क्योंकि ठंडा शुरू हो गया, ठंडी आ गई। तो अभी ये एकदम जमा हुआ था, मैं कटोरी में ये घी मेल्ट की तो गर्म था, इसलिए चम्मच से मैं इसमें डाल रही हूँ। और करीब में पाँच छः चम्मच घी को मेल्ट कर ली थी। अभी अच्छे से मयाम देना है। मयाम आप कैसे दोगे उसके ऊपर डिपेंड करता है आपका पूरी या कुछ भी आप भरने वाला कुछ भी बना रहे हो वो कैसे बनेगा। और मयाम अच्छा रहेगा तो पूरी भी बहुत अच्छा फूलता है। और मयाम अच्छे से देना चाहिए। और जैसे हम मैं ऐसे हाथ में कर रही हूँ ना, ऐसे करना चाहिए कि घी हर एक मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाए। थोड़ा टाइम लेके मयाम देना चाहिए, जैसे दो चार मिनट में नहीं ख़त्म करना चाहिए, कम से कम दस मिनट मयाम देना चाहिए। लेकिन मैं जैसे घी ज़्यादा दे दिया तो जैसे हम मुट्ठी बना रहे तो ये मुट्ठी बन रहा है, लेकिन मैं फिर भी दस मिनट तक मयाम देने के बाद ही ये आटा जैसे ये मैदा लगा रही हूँ। और देख लीजिए मैं आधा कप पानी से पूरा ये डेढ़ कप मैदा को मैंने गूँध ली। मैदा को ज़्यादा नरम या ज़्यादा सख्त नहीं बनाना है। और इसको मैं दस मिनट ढक के रखी थी पूरा डो को, और उसके बाद फिर भी मैं ये चक्की पर अच्छे से इसको मसल मसल के गूँथ रही हूँ। हाँ, जैसे आप दस मिनट रेस्ट देते हो तो अच्छा होता है। मैं थोड़ा स्पीड बढ़ा दी इसलिए कि आपको पूरा वीडियो में दिखा सकते हो। और आज ये प्रसाद की काम आया मेरा, कल दीपावली का था ये, तो इसीलिए मैंने इसमें बायां हाथ नहीं लगाए। हमारे इधर बाएं हाथ से भगवान का प्रसाद टच कम ही करते, ज़रूरत ना पड़े तो। तो अभी जैसे मैंने इसमें पूरी जैसे बेल ली और इसके बाद हम पूर जो बना के रखे थे पहले, पूर पहले इसलिए बनाए थे कि पूर ठंडा हो जाए। पूर में मैं थोड़ा सा जो सौंफ है वो ऐड कर दी मिठाई के लिए, वो भी सुंदर और सुगंध और टेस्ट भी देता है। अभी इसमें एक एक करके लौंग में चिपका दूँगी और ऐसे वो बिल्कुल सील हो जाता है। और एक एक करके सारे पूरियाँ बेल कर तैयार करके सब में एक चम्मच करके ही पूर और एक करके किशमिश में रख के फिर उल्टा करके और लौंग से सील कर दूँगी। इसीलिए इसका नाम Lbongo Lotika है। बंगाल में लौंग को लवंग बोलते हैं। और अभी घी रख दी कढ़ाई में और एक में पहले तल के देखा, घी गरम हो चुका है। एकदम लो हीट पर ही हमें ये पकाना है। अगर आप ज़्यादा हीट मतलब फ्लेम ज़्यादा कर देंगे ना तो ऊपर से तो देखेगा पूरी जैसे तल चुका है तो हमें इतना मतलब किस लिए लो हीट में पकाना है, ऐसे नहीं है। इसको अगर आप लो फ्लेम में ही पकाएंगे ना तो ये अच्छे से अंदर तक क्रंची हो जाएगा, अच्छे से पकेगा। और आप इसको कम से कम 10 से 15 दिन तक रख कर खा सकते हो। और अगर तेज़ फ्लेम पर आप पकाओगे तो ऊपर से तो दिखेगा सीख गया, लेकिन अंदर कच्चा रह जाता है। तो आज के दिन की आज ही या नहीं तो कल आपको ये ख़त्म करना होगा। और मिठाई बना रहे तो बच्चों के लिए अगर घर में बना के रखे या कल भाई दूज है उसके लिए भी बना के रख सकते हो। भाई दूज में ये स्वीट अच्छा ही लगेगा। फिर मेरा ये एक बैच सीख चुका है। ज़्यादा लाल तो नहीं करना है, इतना ही लाल करके मैंने कलर जो आया ये ठंडा हो जाएगा तो कलर और आ जाता है। दूसरा बैच को भी अभी घी में मैं डाल दी और उसको भी सेम प्रोसेस से तलते जाएंगे। अभी चलिए हमारा जो सिरप बनाना है वो किस तरह का, एक तरह का सिरप हमें बना के रेडी रखना है। मैं सिरप बनाना नहीं दिखाई क्योंकि थोड़ा सा सिरप बनाना है।
मैं ½ Cup चीनी ली और उसमें तीन चम्मच पानी ऐड की और फिर एक तर जैसे चिपचिपा होने लायक सिरप बना ली।
अभी सारे एक एक करके निकाल दिए। अभी देख लीजिए पहले से कलर और सुंदर दिख रहा है। सारे Lbongo Lotika बनकर तैयार है। अभी चीनी का जो सीरा हमने बना के रखे थे ना, वो आधा ठंडा होने तक हमें इंतज़ार करना है, और नहीं तो वो हमारा जो ये रेसिपी बिगड़ सकते हैं। ज़्यादा गर्म में नहीं डालना है, नरम हो जाता है फिर ये ऊपर का जो छिलका है। तो ये आधा ठंडा हो गया, ये तुरंत जम जाता है, तो इसका देखने में भी सुंदर लगता है और टेस्टी भी बनता है बढ़िया तरीके के। हर एक में अच्छे से आपको ये चीनी का सीरा डालना है। और देख लीजिए अभी तो ये सूखा नहीं है, लेकिन सूखने के बाद एकदम सुंदर कलर आ जाएगा ये चीनी का सीरा का। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ प्लीज़ मेरा ये चैनल को आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। Thank you watching for my video.